हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले UPSSSC PET का 2023 का ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कैसे आपको फिलअप करना है। पीईटी 2023 का ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म शुरू हो चुका है, तो इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे। आप घर बैठे बिना किसी गलती के अपने मोबाइल से कैसे इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। तो दोस्तों, इसके लिए आपको सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट UPSSSC PET के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा, जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप डायरेक्टली इस पेज पर आ सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस मैं मोबाइल से बता रहा हूं, तो आप घर बैठे मोबाइल से फॉर्म फिलअप कर पाएंगे बिना किसी गलती के। तो इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा लास्ट तक देखते रहिए, जिससे आपका कोई गलती ना हो, क्योंकि आपको पता है UPSSSC के अंतर्गत जितनी भी वैकेंसी आने वाली हैं या आएंगी, आप अगर पीईटी क्वालिफाइड रहेंगे तभी आप फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। तो इसलिए ये जो है फॉर्म बहुत यूजफुल होने वाला है, ये वीडियो भी बहुत यूजफुल होने वाला है। चलिए सबसे पहले डेट आपको बता दें तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म शुरू हो चुका है 1 अगस्त 2023 से। लास्ट डेट की बात करें तो यहाँ पर 30 अगस्त 2023 इसका रखा गया है अभी तक। तो आप इसके पहले ही अप्लाई कर लीजिए, क्योंकि बाद में इसका वेबसाइट थोड़ा स्लो होने लगता है। आप चाहें तो यहाँ से इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करके रीड कर सकते हैं और अप्लाई करने के लिए यहाँ पर अप्लाई का ऑप्शन मिल रहा है, सिंपली आपको इस पर क्लिक करके अप्लाई करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर नीचे कुछ इन्फॉर्मेशन आ जाएगा कि यहाँ पर एज लिमिट और बाकी क्वालिफिकेशन आप देखना चाहें तो इस पर क्लिक करके देख सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पर कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं न्यू टैब ओपन हो जाएगा इस प्रकार से। यहाँ पर आपसे सबसे पहला पूछा जा रहा है कि आपने इसके पहले जो 2022 में इसका जो है फॉर्म आया था वो आपने फिलअप किया था। अगर आप फिलअप किए तो, तो यहाँ पर यस करेंगे और प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। उस रजिस्ट्रेशन नंबर की हेल्प से आप फिलअप कर पाएंगे, ज़्यादा डिटेल नहीं फिलअप करना होगा। लेकिन अगर आप न्यू रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो सिंपली आप यहाँ पर नो पर क्लिक करके प्रोसीड करेंगे। अगर आपको पुराना रजिस्ट्रेशन नहीं याद है या आप फिर से न्यू रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तब भी आप इसको नो पर क्लिक करके आप यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करके न्यू फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे ऐसा यहाँ पर इंफॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन इसको रीड कर सकते हैं। रीड करने के बाद नीचे आपको टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना है और नेक्स्ट पे चले जाना है। जैसे आप एक्सेप्ट पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। ये टोटल ऑनलाइन एप्लीकेशन यहाँ पर 5 स्टेप में दिया गया, तो सारा स्टेप यहाँ पर एक एक करके आपको बताएंगे बिना किसी गलती के। सबसे पहला स्टेप है आपका पर्सनल डिटेल। पर्सनल डिटेल में देख सकते हैं आप कैंडिडेट का फुल नेम आपको यहाँ पर देना है, फिर इसके बाद फादर्स नेम और मदर्स नेम आपको फिलअप करना है। इसके बाद यहाँ पर डोमिसाइल आप उत्तर प्रदेश, अगर आप यूपी के रहने वाले हैं तो यहाँ पर यस कर दीजिए, नहीं तो नो करेंगे। जैसे आप यस करेंगे यहाँ पर फिर से ओके कर लीजिए। इसके बाद जैसे आप यस करते हो तो यहाँ पर आपके लिए एक बॉक्स यहाँ पर इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जिसमें आपसे कुछ डिटेल पूछा जाएगा कि आप यहाँ पर फ्रीडम फाइटर हैं तो यस करेंगे, नहीं तो नो। आर्मी, एक्स आर्मी है तो यस करेंगे, नहीं तो इसको नो कर देंगे।
अगर आप यहाँ पर हैंडीकैप्ड कैंडिडेट हैं तो यस करेंगे, नहीं तो इसको नो रहने देंगे। इसके अलावा यहाँ पर स्किल्ड प्लेयर आप हैं तो यस करेंगे, नहीं तो नो करने, नो रहने दीजिए। तो सिंपली जो नॉर्मल कैंडिडेट हैं उस, उनके लिए यहाँ पर सभी ऑप्शन यहाँ पर नो ही रहेगा और बाकी अगर आप इनसे रिलेट करते हैं तो यस कर सकते हैं। तो चलिए सभी पर मैं नो कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपसे होम स्टेट पूछा जा रहा है कि आपका होम स्टेट कौन सा है, तो सिंपली यहाँ पर यस किए हैं तो उत्तर प्रदेश आप एक ही ऑप्शन मिलेगा, उत्तर प्रदेश। होम डिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा, आप अपना होम डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लीजिए जो भी आपका होम डिस्ट्रिक्ट है। तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश के सभी डिस्ट्रिक्ट का नेम मिल जाएगा, आप सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर कैटेगरी सेलेक्ट कर लीजिए, जो भी आपका कैटेगरी है जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, आप अपना कैटेगरी सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए इसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ है, आप अपना डेट ऑफ बर्थ का यहाँ पर मंथ ईयर और month date month year select कर लीजिए। इसके बाद नेक्स्ट है जेंडर, तो सिंपली जेंडर पर क्लिक कीजिए, मेल या फीमेल जो भी आप सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर एक मोबाइल नंबर टेन डिजिट का आपको फिलअप कर देना है। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं ईमेल आईडी का ऑप्शन है, एक ईमेल आईडी भी आपको फिलअप कर देना है जो कि आपका हमेशा एक्टिव रहे जब तक कि इस मतलब इसका प्रोसेस हो, एग्जाम हो, हमेशा एक्टिव होना चाहिए ईमेल आईडी आपका। इसके बाद मैरिड कैंडिडेट है तो यहाँ पर यस करेंगे, नहीं तो इसको नो कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है कि एम्प्लॉयमेंट डिटेल, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। ये जो है कि आप अगर उत्तर प्रदेश में एम्प्लॉय हो तो यस करेंगे, नहीं तो इसको आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर never employment Uttar Pradesh select कर लेना है। तो चलिए इस प्रकार से आप क्लिक कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आपको एडिशनल एज में यहाँ पर एज में छूट चाहिए, मतलब उसके लिए क्लेम करना चाहते हैं तो आप रिजर्व कैंडिडेट हैं तो उसके लिए आप यस कर सकते हैं, नहीं तो इसको नो रखिए अगर आपको एज में छूट नहीं चाहिए तो। इसके बाद एकेडमिक डिटेल आपको देना है, क्वालिफिकेशन डिटेल। क्वालिफिकेशन डिटेल में देख सकते हैं सबसे पहले टेंथ हाई स्कूल का डिटेल देना है। दोस्तों मैं बता दूं वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा क्योंकि स्टेप थोड़ा ज़्यादा है, तो आपको कंप्लीट डिटेल बताएंगे इस वीडियो में, तो वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा। हाई स्कूल का डिटेल देने के लिए यहाँ पर सबसे पहले बोर्ड का नेम, तो सिंपली जो भी आपका बोर्ड है यहाँ पर सभी बोर्ड का नेम मिल जाएगा, तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए जो भी बोर्ड का नेम है। तो सिंपली उत्तर प्रदेश के कैंडिडेट यहाँ पर Uttar Pradesh board of high school intermediate education का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे और बाकी जो भी आपका बोर्ड है सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर ईयर ऑफ पासिंग, जिस ईयर में आपने टेंथ पास किया, हाई स्कूल पास किया, सेलेक्ट करेंगे। टेंथ का रोल नंबर यहाँ पर देंगे। इसके बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आपका ग्रेड सिस्टम था या परसेंटेज सिस्टम था, तो सिंपली यहाँ पर परसेंटेज सिस्टम यूपी बोर्ड में चलता है तो सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप टेन नंबर और टोटल नंबर कितना आपने प्राप्त किया देंगे, परसेंटेज अपने आप कैलकुलेट होकर यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों देख सकते हैं टेंथ का डिटेल फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर इंटरमीडिएट पूछा जा रहा है कि आप इंटरमीडिएट किए हैं, अगर किए हैं तो यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे ये ऑप्शन खुल जाएगा और यहाँ पर आपको बोर्ड नेम मतलब you board का नाम सेलेक्ट करने का आ जाएगा। जैसे यहाँ पर आएगा तो सेम यहाँ पर सभी बोर्ड के नेम मिलेंगे। यहाँ पर जो भी आपका बोर्ड है तो सिंपली उत्तर प्रदेश के कैंडिडेट है तो आपको Uttar Pradesh board of high school and intermediate education select करना है।
इसके बाद ईयर ऑफ पासिंग, जो ईयर में आप ट्वेल्थ पास किए हैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। रोल नंबर, कितना आपका रोल नंबर है जो आपका फिलअप कर दीजिए। परसेंटेज, यहाँ पर परसेंटेज सिस्टम है तो परसेंटेज, ग्रेड सिस्टम है तो ग्रेड सेलेक्ट करेंगे। टोटल नंबर, कितने नंबर का पेपर था, कितना नंबर आपने प्राप्त किया है यहाँ पर इंटर कर लेंगे। परसेंटेज अभी बाद में आ जाएगा, कुछ देर में, थोड़ा इसका साइट का प्रॉब्लम होता है, अभी आपको आ जाएगा यहाँ पर सबमिट करने के पहले। तो चलिए यहाँ पर फिर नीचे आएंगे। एडिशनल डिटेल क्वालिफिकेशन, अगर आपने कोई और जो है कोर्स किया है, जैसे यहाँ पर बीए कर रखा है, बीएससी कर रखा है, मतलब ग्रेजुएशन कर रखा है, तो यहाँ पर यस करके उसका डिटेल फिलअप करेंगे। नहीं तो यहाँ पर ट्वेल्थ पास है तो सिंपली अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी आपका क्वालिफिकेशन है आप कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं ये कैप्चा कोड है, इस कैप्चा कोड को यहाँ पर फिलअप करके आपको सिंपली सबमिट पर क्लिक करना है। ये स्टेप आपका कंप्लीट हो जाएगा। जैसे आप कैप्चा एंटर करके सबमिट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर प्लीज़ कंफर्म योर रजिस्ट्रेशन, तो यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर देखिए कुछ भी गलती होगा तो यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा, जैसे अभी मैंने ऊपर डिटेल कुछ छोड़ रखा था तो तो कुछ भी डिटेल आपका फिलअप नहीं होगा तो फॉर्म सबमिट नहीं लेगा। तो यहाँ पर सब डिटेल मैंने फिलअप कर लिया। फिर से कैप्चा कोड इंटर करके सबमिट करते हैं और यहाँ पर ओके पर क्लिक करते हैं। अब इसके बाद जो है अगर आपका सारा डिटेल यहाँ पर कंप्लीट होगा तो आपका यहाँ पर सबमिट हो जाएगा और आप नेक्स्ट स्टेप पर चले जाएंगे। तो चलिए देख सकते हैं ये स्टेप कंप्लीट हो चुका है, हमारा पहला स्टेप टिक लग चुका है ग्रीन मार्क से, ये कंप्लीट हो गया। अब बाकी सेकेंड स्टेप पर आ गए हैं। तो पहला डिटेल यहाँ पर देख लीजिए। इसके बाद नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर ऑप्शन है पेमेंट का, तो सिंपली फोटो सिग्नेचर देख सकते हैं यहाँ पर आपको please click here to proceed photo और सिग्नेचर। तो अब आप इस पर क्लिक करके आपको फोटो और सिग्नेचर आपको अपना अपलोड करना है। तो चलिए इस पर क्लिक करते हैं और नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। जैसे आप इस पर आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं नेक्स्ट स्टेप आ जाएगा आपको फोटो सिग्नेचर को कैसे, तो फोटो और सिग्नेचर बहुत इंपॉर्टेंट है, कैसे आपको अपलोड करना है यहाँ पर आपको बता दें। सबसे पहले जो है देख लेते हैं फोटो, जो आपका फोटोग्राफ होगा उसका हाइट की बात करें तो हाइट यहाँ पर 4.5 सेंटीमीटर होगा और इसकी विड्थ की बात करें तो 3.5 सेंटीमीटर आपका फोटोग्राफ का होगा। और उसके साइज की बात करें तो यहाँ पर जो है 30 केबी से लेकर 50 केबी के बीच में होगा, जो है 30 केबी से लेकर 50 केबी के बीच में होगा। फिर से एक बार आपको बताते हैं जो फोटो का साइज है यहाँ पर देख सकते हैं, फोटो का साइज जो 50 केबी से आपका ज़्यादा नहीं होना चाहिए और जो सिग्नेचर का साइज है 30 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और जो उसका जो फिक्सल मतलब जो उसका साइज है यहाँ पर 4.5 सेंटीमीटर, 3.5 सेंटीमीटर फोटो का, और सिग्नेचर का जो विड्थ है यहाँ पर 3.5 और यहाँ पर जो हाइट है 1.5 सेंटीमीटर होगा और 30 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इस प्रकार का आपको फोटो सिग्नेचर अपलोड करना है। तो चलिए यहाँ पर एग्जाम्पल के रूप में दिया गया। और सिग्नेचर में एक चीज़ और बता दें, एक चीज़ और देख लीजिए, यहाँ पर सिग्नेचर जो आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में करना है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में करना है, देख सकते हैं इस प्रकार से आपको एग्जाम्पल भी दिया गया है। यहाँ पर आपको नीचे हिंदी में करना है और ऊपर इंग्लिश में सिग्नेचर करके एक ही पेज पर दोनों एक ही साथ अटैच के, मतलब एक ही पेज के नीचे करके आपको अपलोड करना है। तो चलिए यहाँ पर अपलोड करके मैं आपको दिखा देता हूँ कंप्लीट कैसे आपको अपलोड करना है।
तो देख सकते हैं फोटो सिग्नेचर मैंने अपलोड कर लिया, फोटो सिग्नेचर मैंने आपको बता दिया और यहाँ पर सिग्नेचर इस प्रकार से आपको अपलोड करना है। सिग्नेचर इंग्लिश में करेंगे और फिर नीचे हिंदी में करेंगे और इसी एक ही पेज पर करके अपलोड कर देंगे। साइज मैंने बता दिया यहाँ पर फोटो पचास के बी के अंदर में, सिग्नेचर तीस के बी के अंदर में और इसका जो है साइज मैंने बता दिया। अब इसके बाद क्या करना है, आपको नीचे आना है और यहाँ पर सक्सेसफुली फोटो अपलोड हो चुका है। अब कंटिन्यू पर क्लिक करना है और नेक्स्ट पेज पे चले जाना है। तो चलिए जैसे कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे आपका ये भी स्टेप क्लिक लग चुका है, ये भी कंप्लीट हो चुका है। अब डिक्लेरेशन आएगा, इस पर टिक मार्क करना है और टिक करते ही आप नीचे देख सकते हैं इस प्रकार से फोटो सिग्नेचर और बाकी डिटेल आपका शो हो जाएगा। इसके बाद नीचे आते जाइए और यहाँ पर अब आपको कुछ डिटेल है, इसको बाद में वैकल्पिक ऑप्शन है, बाद में भी फिलअप कर सकते हैं, तो अभी मैं इसको फिलअप नहीं करता कर रहा हूँ। जैसे यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट का डिटेल है जो कि S C S T O B C candidate के लिए उसका डिटेल देना है, डोमिसाइल रेसिडेंट प्रूफ उसका डिटेल देना है, एज प्रूफ मैट्रिकुलेशन का डिटेल देना है जो कि कंपलसरी नहीं है। तो चलिए अभी इसको छोड़ देते हैं। इसके बाद नीचे आप आएंगे, आपसे कुछ यहाँ पर चीज़ें पूछी जाएंगी, इसको आप चेक कर लीजिए। अगर आपसे रिलेटेड है तो यस करेंगे, नहीं तो इसको भी नो रहने दीजिए। जैसे आपके पास यहाँ पर एनसीसी का सर्टिफिकेट है तो यस करेंगे, नहीं तो इसको नो रहने दीजिए। और इसके बाद यहाँ पर दो साल का आपने यहाँ पर टेरिटोरियल आर्मी में काम किया है तो यहाँ पर यस करेंगे, नहीं तो इसको भी नॉर्मल कैंडिडेट के लिए नो ही रहेगा। इसके बाद अब आपको एड्रेस फिलअप करना है। एड्रेस फिलअप में यहाँ देख सकते हैं सबसे पहले प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप यहाँ पर सेम एज पर क्लिक कर सकते हैं। तो पहले बाद में वो क्लिक करेंगे। पहले यहाँ पर देख सकते हैं आप सबसे पहले यहाँ पर केयर आपका नाम फिलअप करेंगे। अपने फादर के घर रहते हैं तो फादर का नाम या गार्जियन के घर रहते हैं तो गार्जियन का नेम फिलअप करेंगे। इसके बाद हाउस नंबर, विलेज का नेम फिलअप करेंगे। यहाँ पर स्ट्रीट या पोस्ट ऑफिस का नेम, गली का नाम या पोस्ट ऑफिस का नेम देंगे। कस्बा या लोकेलिटी, अपने जो है सिटी या कस्बा का नाम या अपने तहसील का नाम देंगे। यहाँ पर स्टेट आपका ऑलरेडी यूपी शो हो रहा है, उत्तर प्रदेश। डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर जिला अपना सेलेक्ट करेंगे जो भी आपका जिला है, और साथ ही ये पिन कोड देंगे। इतना डिटेल फिलअप करने के बाद अगर आपका दोनों एड्रेस सेम है तो यहाँ पर जो है आप सेम एज परमानेंट एड्रेस पर क्लिक करेंगे, इधर का डिटेल अपने आप फिलअप हो जाएगा। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर एड्रेस डिटेल मैंने फिलअप कर लिया है, दोनों तरफ अपने आप हो गया है। इसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे, अगर आप यहाँ पर डिक्लेरेशन, ये तीन डिक्लेरेशन है, इसको एक्सेप्ट करेंगे, यहाँ पर यस पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद इस प्रीव्यू के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ पर प्रीव्यू पर क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पर फिर ओके पर आपको क्लिक कर देना है और जैसे ही आप ओके पर क्लिक करेंगे फिर से वही पेज आएगा और यहाँ पर फिर से वो डिटेल्स होगा। डिटेल चेक करने के बाद नीचे देख सकते हैं एक कैप्चा कोड है, इस कैप्चे कोड को आपको यहाँ पर फिलअप करके फाइनल सबमिट पर आपको क्लिक करना है। इसके पहले आप एक बार डिटेल सारा चेक कर लीजिए। तो चलिए यहाँ पर एक कैप्चा कोड इंटर कर लेते हैं। तो देख सकते हैं जैसे कैप्चा कोड करके यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपसे फिर एक बार कंफर्मेशन ले रहा है कि आप सभी डिटेल आपका ओके करेक्टली है। अगर सब डिटेल ओके है, करेक्ट है, तो यहाँ पर आपको सिंपली इस ओके के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप ओके पर क्लिक करेंगे यहाँ पर एक देख सकते हैं थर्ड स्टेप भी कंप्लीट हो चुका है। अब आप फोर्थ स्टेप पर आ चुके हैं। अब आपको यहाँ पर पेमेंट करना है। देख सकते हैं यहाँ पर रिजर्व कैंडिडेट के लिए नाइन्टी फाइव रुपये का पेमेंट करना है। तो पेमेंट करने के लिए यहाँ पर click here to pay required का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद अब आप यहाँ पर पेमेंट करेंगे।
तो पेमेंट करने के पहले यहाँ पर ऐसा पेज आ जा रहा है, यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आप अपने कास्ट या डोमिसाइल सर्टिफिकेट में या उसके जो है डाटा में चेंजेस करना चाहते हैं। तो यहाँ पर अगर करना चाहते हो तो यस करेंगे, अगर नहीं करना चाहते हो तो यहाँ पर सिंपली सब डिटेल ओके, नहीं करना चाहते तो नो करेंगे। तो सिंपली मैं नहीं करना चाहता तो नो करेंगे। यहाँ पर नो करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर अमाउंट हो जाएगा, इस प्रकार से डिटेल्स होगा। अब आपको पेमेंट करना है, तो पेमेंट करने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं आपको सबसे पहले यहाँ पर क्लिक करना है एस बी आई पे या जो भी डाटा पेमेंट गेटवे सेलेक्ट करना चाहते हैं। इसका प्रोसीड टू पेमेंट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे, ओके पर क्लिक करेंगे और आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा पेमेंट की वेबसाइट पर। यहाँ पर फिर से कंफर्मेशन पेज आएगा और यहाँ पर प्रोसीड टू फीस डिपॉजिट पर क्लिक करके आपको ओके करना है और इसके बाद आपका पेमेंट का डिटेल के लिए यहाँ पर आ जाएगा ऑप्शन कई सारे, नेट बैंकिंग या कार्ड के माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं। तो जो भी आप जिससे चाहें कर सकते हैं, कार्ड पेमेंट के माध्यम से भी कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से। तो कार्ड से करेंगे तो यहाँ पर एसबीआई डेबिट कार्ड है या अदर डेबिट कार्ड है, आप देकर कर सकते हैं, किसी पर भी यहाँ पर कोई फीस नहीं रखा गया है। तो चलिए यहाँ पर मैं S D I S B I debit card click कर लेता हूँ। इसके बाद इस प्रकार से पेज आएगा और यहाँ पर कंफर्म करना है। कंफर्म करने के बाद फिर से इस प्रकार का पेज आएगा, फिर से आपको कंफर्म करना है और इसके बाद जो है आपके सामने इस प्रकार का पेज आएगा। यहाँ पर card number, expiry date, card holder का नेम, सीवीवी कोड और एक कैप्चा एंटर करेंगे और फिर इसके बाद यहाँ पर पे पर क्लिक करेंगे, आपका पेमेंट सक्सेसफुली यहाँ पर हो जाएगा। इस प्रकार आप पेमेंट कर देंगे। पेमेंट करने के बाद आपको फिर से जो है लॉगिन करना है और पेज पर जाना है, आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। उसके बाद आपको फाइनल प्रिंट आउट डाउनलोड कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर पेमेंट करने के बाद होम पेज पर चलते हैं। तो जैसे ही आप पेमेंट कर लेंगे आपके सामने इस प्रकार का एक पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको पेमेंट आईडी और पेमेंट का डिटेल यहाँ पर शो हो जाएगा। इस प्रकार आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। अगर फेल होगा तो फेलियर का मैसेज आएगा, सक्सेस होगा तो सक्सेस का मैसेज आ जाएगा। एक चीज़ और बता देते हैं, अगर आपका किसी कारण से पेज कट जाता है, एरर हो जाता है, तो आप डायरेक्टली इसके होम पेज पर आकर यहाँ से भी आप लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पर कैंडिडेट देख सकते हैं, फोटो सिग्नेचर के स्टेप पर करना है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, फीस डिपॉजिट पे करना है तो यहाँ पर क्लिक करके आप लॉगिन करके डायरेक्ट उसी पेज से स्टार्ट कर सकते हैं। आपको केवल रजिस्ट्रेशन एक ही बार करना है। तो चलिए अभी आपका जब पेमेंट हो जाएगा फिर से लॉगिन करना है तो यहाँ पर अप्लीकेंट फीस डिपॉजिट पर क्लिक करके आप जो है वहाँ पर लॉगिन करके फाइनल प्रिंट आउट डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों फीस पेमेंट करने के बाद दोबारा से आप लॉगिन करके इसका फाइनल प्रिंट आउट डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस प्रकार बिना किसी गलती के आप घर बैठे अपने मोबाइल से UPSSSC PET 2023 का online application form fillup कर सकते हैं। इसके अलावा आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रही तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। फोटो और सिग्नेचर कैसे आपको अपलोड करना है वो मैंने बता दिया है। अगर आपको फोटो और सिग्नेचर को रिसाइज करने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप गूगल पे डायरेक्ट जाकर फोटो रिसाइजर लिख कर जो है जो पहला ही ऑप्शन आता है वहाँ से आप फोटो और सिग्नेचर को रिसाइज कर सकते हैं। तो इस प्रकार आप आसानी से फिलअप कर सकते हैं। और पीईटी का यूपी ट्रिपल एस सी के UPSSSC के अंतर्गत आपको कोई भी एग्जाम देना है तो पीईटी क्वालिफाइड करना कंपलसरी है। तो पीईटी का फॉर्म आप भर दीजिए और जल्द से जल्द भर दीजिए, क्योंकि बाद में सर्वर इसका स्लो हो जाता है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।